नमस्कार मित्रों, apex classes के अपने इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है, मोस्ट वेलकम है आप सभी का। तो हमने लास्ट वीडियो में कार्य एवं शक्ति के बारे में अध्ययन किया था, यानी कि Work और पावर के बारे में हमने डिस्कस किया था। यहां तक आपके स्पष्ट था और उस बेस पर हमने कार्य के कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन को भी सॉल्व किए जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, और शक्ति के वाट के मात्रक को हमने प्रयोग करते हुए भाप के इंजन के जो जनक थे जेम्स वाट, उनको सम्मान देते हुए हमने उनके नाम से ही वाट शब्द शक्ति का मात्रक बनाया। हमने यहां तक पढ़ा था। और कार्य के दो जो मात्रक थे जूल और अग्र, उनको भी हमने देखा और उनके बेस पर जो हमने आंकिक प्रश्न थे उनको हमने हल करने का प्रयास किया था। यहां तक सही था। अब हम आगे इस अपने अध्याय नंबर इलेवेंथ में जो आपके एक और छोटा सा टॉपिक बच जाता है, विद्युत शक्ति, इलेक्ट्रिकल पावर। इलेक्ट्रिसिटी आपके घर में आती है तो आपको उसकी नॉलेज भी होगी, उन्हीं के बारे में आज हम थोड़ा डिस्कस करेंगे। तो देखिएगा आप, आज हम पढ़ते हैं इलेक्ट्रिकल पावर यानी कि विद्युत शक्ति देखेंगे। ये शक्ति से ही जुड़ा हुआ एक टॉपिक है, तो देखिए इसमें क्या होता है। आज अपना टॉपिक रहता है इलेक्ट्रिकल पावर, ठीक है, विद्युत शक्ति। तो आपने लास्ट वीडियो में शक्ति जब हम पढ़ रहे थे तो उस समय आपने देखा था शक्ति क्या होती है, कार्य करने की दर। शक्ति क्या थी? कार्य करने की दर। और शक्ति का संबंध हम स्टार्टिंग से देखें तो हमने कार्य से किया था। कार्य में क्या चेंजिंग आई थी, टाइम उसमें कंसीडर हुआ, यानी कि टाइम उसमें जुड़ा, तब जाकर हमें शक्ति की आवश्यकता पड़ी, एक नई भौतिक राशि की आवश्यकता पड़ी। अब इसमें कुछ हम देखेंगे शक्ति में हम क्या चेंज करें जिससे हमें एक और नई भौतिक राशि, एक महत्वपूर्ण राशि के बारे में पता चले, यानी कि विद्युत शक्ति के बारे में पता चले। तो आप ध्यान रखिएगा, हमें उस पावर वाली टॉपिक में क्या करेंगे, जो उनके मात्रक होते हैं, यूनिट होते हैं, उनकी बड़ी मात्रा लेंगे। क्या लेंगे हम? उनकी बड़ी मात्रा लेंगे। जैसे कि मैं आपको बताऊं, पावर का जो मात्रक था वाट, तो अब इस बार हम विद्युत शक्ति में वाट की जगह किलो वाट यूज लेंगे।
सही है। और हमने क्या देखा था, वहां टाइम को हमने सेकेंड यूनिट से कंसीडर किया था। तो अब इस बार हम सेकेंड ना लेकर बड़ी यूनिट लेंगे, मिनट भी नहीं, हम आर लेंगे, यानी कि घंटे में लेंगे। यानी कि एच का मान हम सेकेंड में ना लेकर घंटे में लेंगे, आर में लेंगे। ये हम कुछ अलग इनमें करने का प्रयास करेंगे अभी। तो सबसे पहले देखिए आप विद्युत शक्ति, इसमें यह ध्यान रखिएगा आप, विद्युत शक्ति में क्या ध्यान रखना है आपको, विद्युत परिपथ में, किसमें, विद्युत परिपथ में विद्युत की दर से, विद्युत की दर से ऊर्जा का रूपांतरण होना, ऊर्जा का रूपांतरण होना, क्या होना, ऊर्जा का रूपांतरण होना क्या कहलाता है, विद्युत शक्ति कहलाता है। क्या कहलाता है आपका, विद्युत शक्ति कहलाता है, इलेक्ट्रिकल पावर कहलाता है। ये आपकी एक सरल रूप में विद्युत शक्ति, इलेक्ट्रिक पावर की एक परिभाषा हो गई। फिर मैं अभी आपसे क्या बात कर रहा था, मैंने बताया शक्ति क्या होती है। शक्ति होती है कार्य करने की दर, और इसका फॉर्मूला क्या था, P is equal to W upon T। ये बात सही थी यहां पर। तो देखिएगा आप, हम्म, शक्ति क्या बताई थी, कार्य करने की दर, कार्य करने की दर क्या थी आपकी, कार्य करने की दर शक्ति होती है। शक्ति यानी कि पावर होती है। और हमने क्या देखा था, इसका फॉर्मूला क्या देखा था, पावर यानी कि P is equal to W upon T। Okay, और W को हम देखें तो ये आपके क्या था, F into S। यहां तक आपने जाना। तो अब आप आगे देखिएगा, हमने शक्ति का एक फॉर्मूला क्या देखा था, P is equal to W upon T। तो यहां से आप आगे देखें तो हमें कुछ इसके आगे से कुछ और रोचक बातें जाननी पड़ेगी, यानी कि शक्ति से ही होते हुए हम विद्युत शक्ति की ओर जाएंगे। देखिएगा आप ध्यान से, मैं यह मान लूं मैं यहां मान लेता हूं जो आपकी पावर होती है, क्या जो आपकी पावर होती है वो मैं मान लूं W के बराबर, यानी Work के बराबर। जो आप Work करोगे वही आपकी पावर है। या मैं कहूं जो आपका कार्य है वो आपके एनर्जी के भी बराबर हो सकता है। आपका जो कार्य कर रहे हो उसमें जो एनर्जी लग रही है वो भी उसके बराबर हम कंसीडर कर सकते हैं। तो मैं आपको यहां बताऊं तो आपकी P E के बराबर हो सकती है, ठीक है। और मैंने क्या बताया, आपका W भी E के बराबर हो सकता है, यानी कि आपका जो कार्य होता है वो भी एनर्जी के बराबर हो सकता है। तो यहां से आप देखिएगा वापस से मैं अगर ये पावर शक्ति है, इसका फॉर्मूला अपने पास क्या है, क्या है शक्ति का formula, P is equal to W upon T। ये आपको याद हो गया होगा, P is equal to W upon T। तो यहां आप देखिएगा मैंने क्या बताया शुरू में, कार्य को हम किसके बराबर समझ सकते हैं, एनर्जी के बराबर समझ सकते हैं। कार्य को हम एनर्जी के बराबर समझ सकते हैं। जो एनर्जी होती है, जो ऊर्जा होती है वो हम लगाते हैं, वही तो अपना कार्य बनता है, अपना Work बनता है, तो हम उसको बराबर मान सकते हैं। तो इसमें आप आगे क्या देखेंगे, मैं यहां इस फॉर्मूले में, यानी कि जो शक्ति का आपको फॉर्मूला दिख रहा है, इसमें, इसमें मैं यहां Work की जगह एनर्जी अप्लाई करूंगा, कर सकता हूं क्योंकि ये दोनों बराबर हैं। तो आप यहां आगे देखें, मैं यहां W की जगह एनर्जी अप्लाई कर रहा हूं। मैंने यहां W की जगह एनर्जी को लिखा, जो गलत नहीं है, सही रहेगा, क्योंकि मैंने शुरू में बताया, क्या बताया आपको, यहां Work और एनर्जी यानी कि कार्य और आपका एनर्जी, ऊर्जा, क्या ऊर्जा और कार्य दोनों क्या होते हैं, समान होते हैं, दोनों समान होते हैं, दोनों इक्वल होते हैं। यहां तक स्पष्ट है, क्लियर है। तो देखिएगा आगे, मैं इसको अगर सॉल्व करने का प्रयास करूं आगे, तो यहां P और T एक दूसरा का स्थान ले लेंगे, ठीक है। आपको पता है जब कोई चीजें भाग में होती है तो हम उन्हें गुणा में कन्वर्ट कर सकते हैं, और कोई चीज़ अगर गुणा में हो तो हम उसे भाग में कन्वर्ट कर सकते हैं। एक दूसरे में पक्षांतरण होते हैं, जैसे, जैसे प्लस और माइनस होते हैं। ये मैथ्स की एक बेसिक चीज़ होती है। तो इसमें देखिएगा आप, मैं यहाँ आगे लिखूं, मैंने कहा जब बटे का टी पी की ओर पक्षांतरित होता है, क्या होता है, पी की ओर पक्षांतरित होता है, तो देखिएगा आप यहां इस टी को हमने क्या किया, पी की ओर पक्षांतरित किया। किसको, टी को हमने क्या किया, पी की ओर पक्षांतरित किया। तो आप देखें यहां इस तरीके से हमें ये फॉर्मूला प्राप्त होता है, यानी कि हम कह सकते हैं E is equal to क्या हो जाता है, P into T। क्या हो जाता है, P into T हमें यहां प्राप्त होता है। ओके, हमें ये आप देखेंगे क्या होता है, विद्युत शक्ति का, विद्युत शक्ति का सूत्र होता है। क्या होता है ये, विद्युत शक्ति का सूत्र होता है E is equal to P into T। यहां तक स्पष्ट है, क्लियर है। आगे देखिएगा आप, हमें क्या ध्यान पड़ता है, तो हमने एक विद्युत शक्ति का क्या फॉर्मूला बनाया, हमने बनाया E is equal to P into T। इन दोनों में क्या डिफरेंस देखा था, शक्ति में आपने देखा था। आगे देखिएगा आप, अब हमारे पास क्या फॉर्मूला आ चुका है, हमारे पास आ चुका है E is equal to P into T। Okay, और ये किसका सूत्र है, तो आपने बताया ये है आपके विद्युत शक्ति का सूत्र, विद्युत शक्ति का सूत्र। यहां तक ठीक है। आगे आप देखिएगा इसमें, हम्म, इसमें देखें आप P, P यानी पावर, शक्ति, उसका मात्रक क्या था आपको पता होगा, क्या था, वाट था। और T और यानी कि समय, समय का मात्रक क्या था, सेकंड था। इसका वाट था और इसका सेकंड था। तो अब आप ध्यान रखिएगा, हमें यहां स्मॉल यूनिट नहीं लेनी है, इस बार हमें कुछ अलग लेना है, इस बार हमें कुछ बड़ी यूनिट का यहां उपयोग करना है। तो भाई विद्युत शक्ति में क्या होता है, हमें यहां वाट नहीं, हमें इसकी बड़ी यूनिट लेनी है। बड़ी यूनिट क्या लेंगे हम, किलोवाट। और टाइम में हमें सेकंड नहीं लेना है, हमें टाइम में आर लेना है, यानी कि घंटे में इसको हम यूज करेंगे, तब जाकर ये विद्युत शक्ति की यूनिट में कन्वर्ट हो जाएगी। तो देखिएगा आप यहाँ पर हमें अब इस बार वाट ना लेकर हम क्या लेंगे, किलोवाट। ये के यहाँ स्मॉल रहेगा, किलोवाट, ये आर, आर यानी घंटा। इस बार हमें इस यूनिट को यहाँ यूज में लेना है, यानी कि किलोवाट में लेना और साथ में हमें यहाँ घंटा लगाना है, क्योंकि जो ये आर होता है इस बार हम सेकंड नहीं लेकर एक घंटे का हम उपयोग करेंगे, किलो वाट, किलोवाट। कुछ हम इस प्रकार से यहाँ यूनिट यूज करेंगे। ओके, ये एच यहाँ जुड़ जाता है आर्स का। अब देखिएगा आप, आपको एक यहाँ नई बात क्या पता चलती है, तो इसमें देखेंगे आप क्या होता है। हम्म, इसमें देखिएगा आप, जैसे हमने अभी एक इसकी नई यूनिट क्या पता चली हमें, के, डब्ल्यू और एच। ओके, के से किलो, वाट से वाट और एच यानी आर और यानी कि घंटा। इस, इसके एक मान को हम ध्यान रखिएगा आप, हम एक यूनिट भी मान सकते हैं। क्या मान सकते हैं? एक यूनिट भी मान सकते हैं। क्या मान सकते हैं? एक यूनिट। बिजली खर्च करने में जो मान हम देखते हैं वो यूनिट में देखते हैं। एक यूनिट कितनी अभी वर्तमान में पता, पता होगी साढ़े आठ या नौ रुपये कुछ एक यूनिट, यूनिट के पैसे हैं। तो ये यूनिट को हम किलोवाट आवर में भी बराबर मान सकते हैं। ध्यान रखिएगा आप, मैं कहूँ एक किलोवाट आवर आपके जो बिजली का मीटर होता है उसमें देखिएगा बिजली के पीछे जो हमारी रीडिंग रहती है उसके पीछे ये यूनिट लिखी हुई होती है। आजकल जो के जो मीटर हैं बिजली के उनके पीछे ये यूनिट लिखी होती है। तो आप जितनी यूनिट आपके आते हैं वो मान जितना संख्या आगे लिखी हुई होती है रीडिंग में वही आपकी यूनिट होती है। उसको आपको सीधे किससे मल्टीप्लाई करना है, जो आपकी यूनिट की रेट है। आठ रुपये है, साढ़े आठ है, नौ है, वो सरकार के अनुसार होती रहती है, चेंज बढ़ती रह रही है अभी तो। वो आपको उससे इंटू करनी है जिससे आपका विद्युत का बिल सीधा निकल कर आ सकता है। अब आगे, आगे देखिएगा आप, मैंने क्या बताया, यहाँ एक किलो वाट आवर बराबर किसके होता है, एक यूनिट के होता है। किसके होता है, एक यूनिट के होता है। तो इसमें आप ध्यान रखिएगा एक यूनिट। तो आगे इसमें देखें आप, मैं यहां आपको बताऊं, हम्म, क्या बताया मैंने यहां, एक सेकेंड, हाँ देखिएगा आप इसमें, जैसे हमने एक किलोवाट को किसके बराबर भी हम कह रहे हैं, एक यूनिट के, एक यूनिट के, ठीक है यहां तक। तो आप ध्यान रखिएगा, मैं यहां किलो को एक हजार मान लूं, किलो को मैंने क्या मान लिया, एक हजार। वाट तो वाट होता है और आर यानी कि एक घंटा है, तो एक घंटे में, एक घंटे को अगर मैं सेकंड में बदलूं तो एक घंटे में सेकंड कितने होते हैं आपको पता होंगे, होते हैं लगभग छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। कितने होते हैं? लगभग आपके छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। यहां तक स्पष्ट है? एक घंटे में सेकंड कितने होते हैं? छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। तो आप क्या देखेंगे, जब हम इनको सॉल्व करेंगे तो आपका मान आएगा छत्तीस इंटू दस की घात फाइव वाट सेकेंड। क्या आया? वाट सेकेंड आया, क्योंकि वाट तो है आपके पी की यूनिट है, यानी कि विद्युत की यूनिट है, और टी की यूनिट क्या थी, सेकंड। ठीक है यहां तक। तो अभी आपका मान क्या आया है, कुछ इस प्रकार से आया, छत्तीस इंटू दस की घात पांच वाट सेकंड। इसको मैं एक और रूप से लिख सकता हूं, आप देखें थ्री पॉइंट सिक्स इंटू दस की घात छह वाट सेकंड। इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, एक जीरो कम होता है तो यहां पर एक घात बढ़ जाती है। तो आप ध्यान रखना, आगे देखें तो आप ये जो आपकी यूनिट है कौन सी, वाट सेकंड, वो वापस जाकर क्या हो जाती है, जूल में चेंज हो जाती है। यानी कि घूम फिरकर हम फिर किस इकाई पर आ गए, जूल पर आ गए हैं। तो आपका जो मान होता है विद्युत शक्ति में, आप इस मान को ध्यान रखिएगा, ये होता है आपके किलोवाट हॉर्स का जो मान होता है ये यहाँ पर निकल कर आता है। इस मान को आप ध्यान रखिएगा। हमने वाट और सेकंड को, आपको पता है वाट और सेकंड क्या होता है, हमने पहले ही सॉल्व कर दिया था इसको, वो होता है जूल के बराबर ही होता है। यहां तक एकदम स्पष्ट है, समझ गए आप, एकदम हम इजी वे में जा रहे हैं। आगे देखिएगा, हमने अभी यहाँ क्या निकाला है, थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स जूल। ये हमने अभी तक यहाँ स्पष्ट किया, आपको मैंने निकालना सिखाया। अब आप आगे देखें तो ध्यान रखिएगा, एक और बात आपको मैं समझाऊं, जैसे कि मैंने शुरू में कहा था, वाट के बरा वाट जो होता है, अगर हम कहें वाट एक हजार हो, एक हजार वाट, ओके, एक हजार वाट आप ध्यान रखिएगा किसके बराबर होता है? एक किलो वाट के। किसके बराबर होता है? एक किलो वाट के होता है। और मैंने अभी आपको बताया एक आर जो होता है, एक आर यानी कि एक घंटा, उसमें कितने सेकंड होते हैं? उसमें आपने देखे थे छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। कितने सेकंड होते हैं? छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। यहां तक स्पष्ट है। ये हमने क्या पढ़ा अभी? विद्युत शक्ति के बारे में हमने कुछ जानकारी प्राप्त की। अब आगे देखिएगा, हम इन्हीं बेस पर हम कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करने का प्रयास करेंगे, तो ध्यान केंद्रित कीजिएगा आप अपना। पहला क्वेश्चन आता है अपना, तो अभी के लिए थैंक यू, मिलेंगे बहुत जल्द।
सब्सक्राइब करें हमारा apex classes edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex classes Edutech, subscribe now.